जय श्री राम भक्तजनों, प्यारे भक्तों, ऐसे मनुष्यों के यहाँ लक्ष्मी बिना बुलाए आती हैं। भक्तों, ऐसे कौन से मनुष्य हैं जिनके घर में लक्ष्मी बिना बुलाए आती हैं? बड़े ध्यान से सुनना और समझना। भक्तों, सभी जानते हैं कि लक्ष्मी जी चंचल स्वभाव की हैं, कभी इधर तो कभी उधर, स्थायी रूप से किसी के यहाँ रहती ही नहीं है। क्यों नहीं रहती हैं? उसका एक कारण है, क्योंकि लक्ष्मी जी के जो पति हैं भगवान विष्णु, लोग उनकी आराधना तो करते नहीं, उन्हें तो बुलाते ही नहीं। तो भक्तों, ये ध्यान रखना चाहिए कि लक्ष्मी को बुलाना है तो विष्णु भगवान को, नारायण को भी आपको बुलाना चाहिए। अगर नारायण को बुलाएंगे लक्ष्मी के साथ तो लक्ष्मी जी जरूर आएंगी। और चंचल स्वभाव जो होता है लक्ष्मी जी का, तो उनको चंचल स्वभाव वाले जो व्यक्ति होते हैं वो बहुत पसंद होते हैं, क्योंकि जिसका जैसा स्वभाव होता है ना उसको ऐसे ही व्यक्ति पसंद आते हैं। तो जिन स्त्रियों का, पुरुषों का स्वभाव चंचल होता है, उनके यहाँ बिना बुलाए लक्ष्मी अपने आप आती हैं। तो इस बात को आप अच्छी तरह से समझ लें। और भक्तों, अगर आपने चाहना है, आप चाहते हैं कि लक्ष्मी हमारे यहाँ बिना बुलाए आए, तो ख़ास तौर से इस चीज़ का ध्यान रखें कि लक्ष्मी जी को सफाई, स्वच्छता बेहद प्रसन्न है, क्योंकि वो प्रसन्न जब होती हैं जहाँ सफाई होती है, जहाँ सुंदरता होती है, वहाँ पर बिना बुलाए लक्ष्मी जी आ जाती हैं उस घर में। और जहाँ पे सफाई नहीं होती है, गंदगी होती है, वहाँ पे तो बुलाने से भी नहीं आती हैं। तो आप ये ध्यान रखें कि लक्ष्मी जी को अगर अपने घर बुलाना है तो सफाई का ख़ास तौर से ध्यान रखें। और जब भी लक्ष्मी जी की पूजा करें, आप आरती करें, तो नहा धो करके अच्छी तरह से और अच्छे साफ कपड़े पहन करके तब पूजा पाठ किया करें, तो लक्ष्मी जी प्रसन्न होकर के आपके घर पर अपने आप बिना बुलाए आएंगी। और तीसरी बात, एक बात और समझ लें कि जो हमारा नाभि चक्र होता है, नाभि के अंदर ही विष्णु भगवान का और लक्ष्मी का वास होता है। तो आप नाभि के अंदर जब नहाते हैं आप, तो प्रतिदिन अच्छी तरह से उसकी सफाई करें, उसके अंदर मैल नहीं होना चाहिए। बहुत से व्यक्ति नहाते तो रोज़ हैं, लेकिन नाभि की सफाई नहीं करते हैं, उनकी नाभि में मैल ही भरा रहता है। तो उनके यहाँ लक्ष्मी का आगमन तो होता नहीं है, दरिद्रता का आगमन अपने आप हो जाता है। तो इस बात का आप विशेष रूप से ध्यान रखें। अगर आप रोज़ नाभि की सफाई करेंगे तो आपके यहाँ लक्ष्मी बिना बुलाए आ जाएंगी। केवल इन तीनों बातों का ध्यान रखना है। नंबर एक, लक्ष्मी को बुलाने के लिए भगवान विष्णु का आह्वान जरूर करें, उनकी पूजा जरूर करें, उनको जरूर बुलाएं। नंबर दो, स्वच्छता का ध्यान रखें। और नंबर तीन, अपनी नाभि में रोज़ाना सफाई करें, प्रतिदिन उसके अंदर मैल नहीं होना चाहिए। तो प्यारे भक्तों, अगर ये तीन प्रकार से आप पूरी तरह से आपको अच्छा लगे और लक्ष्मी को आपने बुलाना है और बिना बुलाए अगर आप चाहते हैं कि हमारे घर पे आ जाए तो आपको ये तीन काम ज़रूर करने होंगे। इनको नियमित तौर से करें तो लक्ष्मी का आगमन अवश्य होगा और लक्ष्मी जी आपके घर के भंडार भर देंगे और गरीबी आपकी दूर हो जाएगी। जय श्री राम।